आप लोगों की बातों पर पंच तंत्र के कथा याद आती है आपने सुनी होगी चार ठग थे एक किसान एक बकरी लेकर के जा रहा था तो चारों ठगों ने कहा कि इस किसान से बकरी कैसी ली जाए तो हो सकता है कि उनको थोड़ा लोक लाज रही हो तो उनने का चलो छीन तो पर पाएंगे तो एक काम करते हैं चारों अलग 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 जगे खड़े हो जाते हैं और अलग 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 जगे खड़े हो करके हम लोग बोलें कि भई ये कुट्य का बच्चा कहां लेके जा रहा है तो एक वो किसान बेचारा अपनी बकरी के बच्चे को कंदे में रख करके लेके जारा है तो पहले ठक के पास सी घुजरता तो बोलता अरे काका ये सब ले जा रहा है किषान बोलता रहे धूरत कहीं के ये कुट्छे का बच्चा है वे चुपहो जाता है आगे अगले चौराए बेजाता दोस्ता ठग अरे खा का यह कुकते का बच्चा आप कहां लेके जा रहे बोलता है उसको भी डाड़ता का रे पागल हो गया क्या अरे कुते का बच्चा ने बकरी का बच्चा है अगरे आगे बढ़ता है फिर चौतीसा ठग मिल जाता है वहाँ भी फिर यह तो बोलेगा लगता है कि मेरी दिरिष्टी दोसी मुझे हो गया है लगता है यह कुते का बच्चा है उसने फिंग दिया उसको चारों ठगों का काम पूरा हो गया और चुनाओ में खटा-कट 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 एक लाग का ब्रौड एक लाग का बौर्ड कहां गया एक लाग का बौर्ण और मैं इसले कह रहा हूँ सिभाल जी भाग गया यहां से लेकिन मैं कह सकताओ 27 में सफाचर्थ के लिए तैयारी रहे 27 में सफाचर्थ एक लाग बौर्ण के ने हम लोग भी माझेंगे हिसाब एक लाग का बॉरन तहां गया और मैं तो आप सबसे कहूंगा एक बार जाइए जनता जनार्दन के सामने पूछे उनको कि भाई एक लागता हिसाब मांगे इन लोगों से पैसा गया का कौन खा गया खाने वाले लोग कौन है एक लागता